सनातन संस्कृति में बर्थ उपासना का बहुत महत्व है भगवान सिव को खुश करने के लिए तो अक्सर महिलाए और पुरुस सोमबार्ग का बर्थ रखते हैं जहां पुरुस अपनी मनोकामनाय पुड़ी करने के लिए बर्थ रखते हैं वहीं कुमारी लड़कियां मन पसंद जीवन साथी पाने के लिए और सुहागिन महिलाए सदा सोभागिय रहने की कामना के साथ बर्थ का पालन करती है कहा जाता है कि भगवान सिव भी अकेले ऐसे देव हैं जिने परसंद करना बहुत ही असान है पुले नात भगतों की भगती और सरधा को दिख कर उन्हें मन चाहा परदान देते हैं भगवान सिव को खुश करने के लिए उसके साथ साथ तुछ सरल उपए भी कर लिए जैतो सिव जी की किरपा जल्द ही मिन जाती है आये जानते हैं सोंबार के दिन भगवान सिव के कौन से उफाय करने से लाग मिलेगा भगवान सिव को परशन करने के लिए सुबा नहने के बाद सफेद हरे पिले लाल और आस्मानी रंग के वस्त अंकर ही उजा करें क्योंकि माना जाता है कि पुरानों में रंगों का भी उजा से विशेस मत जोरा गया है जिन जात्कों को मेंटल अस्ट्रेस अतवा किसी भी तरह की प्रेसानी रहती है उन्हें सुबार के दिन सफेद वस्तों का दान करना चाहिए दूद सफेद रंग के वस्त्र दही साबुन चावल खिर आदे सिवाले में चढ़ाने से भागवान सीव के साथ साथ चंदर देव की किरपा भी प्राप्त होती है सिवरक्षा अस्त्रोत का पाट करने से भागवान सीव का आसिस तो प्राप होता ही है साथ साथ पैसों की कमी भी दूर हो जाती है घर में धन प्रवा बढ़ने के लिए सोमबार परदोस और मासिक सिवरात्री के दिन कच्चे चावल में काले तिल मिला कर दान करे प्रित्रिये दोस से छुपकड़ा प्राप करने के लिए भी यह उपर बहुत कारगार है जिन लोगों की कुंडली में चंद गरह का असुपरभवा चल रहा होता है नहीं सोमबार के दिन सफेद रंग के वस्त पहनने चाहिए और माथे पर चंदन का तिलक लगा कर हिंगर से निकलना चाहिए ऐसा करने से नकारत्मक प्रभाव दे रहा सोम सकारात्मक्ता में परिवर्तित हो जाएगा शोमबार के दिन भगवान सिग को अप्छप, चंदन, धत्धुरा, दूद, गंगा, जल और बेलपत से पूजा करनी चाहिए ऐसा करने से हजारों समस्याईं और घर में दूर हो जाती है शोमबार को भगवान सिग को घी, शकर और गिहुं के आटे से बना हुआ चूर्मा भोग शुरूप लगाए ऐसा करने से घर में होने वाले दिन रात के कलेज से छुटकारा मिलता है और सुख सामती वख्षुस हाली बनी रहती है